नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं विजय। बच्चों, हम लोग एकल बल आर और बल युग्म जी से रिलेटेड थ्योरम देख रहे हैं। आज उसी से रिलेटेड थ्योरम देखने वाले हैं। आइए क्या थ्योरम है देखते हैं प्यारे बच्चों। देखिए आपका पहला थ्योरम है, समष्टि में व्यापक बल निकाय के एकल बल में समानयन के प्रतिबंध का निर्धारण करना। एकल बल आर में समानयन करना है, उसका प्रतिबंध क्या होना चाहिए, आइए देखते हैं। दृढ़ पिंड पर क्रियाशील बल, हम जानते हैं प्यारे बच्चों, देखिए दृढ़ पिंड पर क्रियाशील बल का एक एकल बल आर, ये देखिए आर जो ओए पर क्रियाशील है, और एक एकल बल युग्म जी जो ओडी पर क्रियाशील है, ठीक है, और इन दोनों के बीच कोण कितना है, थीटा। तो इसके लिए हम क्या जानते हैं, याद कीजिएगा, दिक कोज्या, इसके लिए दिक कोज्या, ये सब बताएँ हैं, कैसे करेंगे। देखिए, देखो दृढ़ पिंड पर क्रियाशील एक एकल बल आर जिसे OA से और एक बल युग्म क्या होता है जी जिसे ओडी से प्रदर्शित किया गया है। ठीक है प्यारे बच्चों, अब देखिएगा, आपको तो मालूम होगा R is equal क्या जानते हो, यानी आर के यहां पर एक्स वाई जेड एकल बल आर के घटक होते हैं, मालूम है ना, तथा एल एम एन बलयुग्म, एकल बलयुग्म जी के घटक हैं। ठीक, ये तो आप जानते हो। तो समझिए कि यहां पर यदि ऐसा है तो रेखा ओ ए की दिक को जाए और ओडी की दिक को जाए क्या होगा, दोनों के बीच एंगल थीटा है, तब रेखा ओ ए की दिक को जाए क्या जानते हो प्यारे बच्चों, यह हम जानते हैं X upon R, Y upon R और जेड अपान आर, यही जानते हो। वैसी ही बलयुग्म के लिए रेखा ओडी की दिक को जाए ओडी की दिक को जाएं, इस पर बलयुग्म कार्य है, कार्यरत है, तो क्या होगा, एल, एल एम एन है ना, एल अपान जी होगा, एम अपान जी होगा, एन अपान जी होगा। आया समझ में यहां तक? अब बच्चों दोनों के बीच, दोनों रेखाओं के बीच कोण कितना है, देखो ध्यान देना, दोनों रेखाओं के बीच कोण कितना है, थीटा है। याद कीजिए आप दो रेखाओं के बीच कोण थीटा दोनों की दिक को जाएं, यहां पर मैं नोट लिख देता हूं, यदि दो रेखाओं की दिक को जाएं कितना हो, L one M one N one व L two M two N two हो तथा कोण कितना हो दोनों के बीच, दोनों के बीच कोण थीटा है, तब हम पढ़े प्यारे बच्चों cos theta is equal L one L two M one M two plus कितना एन वन एन टू। देखिए ये जानते हो, तो इसी को बेस लेकर ध्यान देना, उसी जो है उसको हम बेस लेकर क्या करेंगे, यहां पर क्या करने वाले हैं देखिएगा, दोनों के बीच एंगल हमको क्या मिलेगा, कॉस थीटा इज इक्वल क्या मिलेगा भाई, दोनों के दिक्कोज्याओं का गुणनफल। तो आपके पास आया x अपान कितना r into L upon G plus दूसरा आया y अपान are into कितना m अपान g, और तीसरा आया z अपान are into कितना n अपान g। ये देखो बच्चों, हम इस पूरे में देखो आर जी एलसीएम आ रहा है नीचे, आर जी क्या आ रहा है ध्यान देना, आर जी एलसीएम आ रहा है, तो cos theta is equal X L plus Y M plus N Z या जेड एन अपान कितना, यहां लिख लिए आर जी। इस पूरे को हम एक्स एल देखो X L plus Y M plus Z N is equal write कर सकते हैं आर जी कॉस थीटा। यहां तक समझ में आया? अब एक चीज ध्यान दो बच्चों, जी कॉस थीटा, परंतु जी कॉस थीटा ध्यान देना, आइए ग्राफ में आपने जी कॉस थीटा के लिए क्या लिया था याद करो, ये ओडेस था, ये एडेस था, और इस पर क्या काम कर रहा था भाई, जी कॉस थीटा, ठीक है ना। यहां पर देखिए, परंतु इसको अच्छे से देख लीजिएगा कहां पर कार्य कर रहा था, इसके पहले वीडियो लेक्चर में आपने देखा होगा ओडेस एडेस, इसी के पैरेलल, ठीक है ना, जी कॉस थीटा। तो यहां पर देखिए, यदि चूंकि चूंकि बलयुग्म जी कास थीटा रेखा ओडेस एडेस पर क्या है, क्रियाशील है। अब यदि हम मान लेते हैं कि थीटा इज इक्वल कितना है 90 डिग्री, भाई दोनों के बीच यदि एंगल हम मान लें, यदि ऐसा क्रियाशील है 90 डिग्री, तब क्या हो जाएगा, cos theta is equal 0 और यह एक एकल बल आर में क्या हो जाएगा, समानयन हो जाएगा। तो यदि ऐसा है तो हम थीटा के जगह 90 रखेंगे, 0 रखेंगे, तो हमें क्या मिलेगा, इसको समीकरण नंबर 1 मान लो। समीकरण 1 से क्या कहेंगे, X L plus Y M plus Z N is equal R G cos 90, cos 90 0, तो कंप्लीट क्या हो गया, 0। ठीक है प्यारे बच्चों, तो इसका जो प्रतिबंध है, एकल बल का प्रतिबंध है, वाई एम प्लस कितना, जेड एन इज इक्वल क्या मिला, 0 मिला। तो ये एकल बल के लिए क्या हुआ, प्रतिबंध है। इस प्रकार एकल बल में क्या हो गया, समानयन हो गया। इस प्रकार एकल बल में क्या हो जाता है, समानयन हो जाता है। बस यही हमको निकालना था प्यारे बच्चों, तो जल्दी नोट कीजिएगा। हो गया, चलो यही अभिष्ट प्रतिबंध है, समझो ये प्रतिबंध है ना। चलिए अब दूसरा देखिएगा, क्या दिया है दूसरा, निश्चर इनवेरिएंट, निश्चर अचर कांस्टेंट। चाहे जो भी मूल बिंदु और अक्ष चुने जाएं, चाहे जो भी मूल बिंदु और अक्ष चुने जाएं, यह दर्शाना कि किसी दिए गए बल निकाय के लिए राशियां L X plus M Y और एन जेड और X square plus Y square plus Z square निश्चर रहती है, अचर रहती है। ठीक है, आइए इसके लिए देखते हैं प्यारे बच्चों। तो चूंकि हम जानते हैं, चूंकि दृढ़ पिंड में क्रियाशील एकल बल आर तथा बलयुग्म G है, तब हम जानते हैं प्यारे बच्चों are is equal होता है X square plus Y square plus Z square, और जी इज इक्वल होता है L square plus M square plus N square, ये आप जानते हो, ठीक है। और इसकी दिक्कोज्याएं भी जानते हो आप, है ना। दिक्कोज्याएं आर के लिए क्या होता है, X upon R, Y upon R और जेड अपान कितना आर। इसी में आर की दिक्कोज्याएं और जी के लिए क्या होगा, L upon G, M upon G और एन अपान कितना जी, ठीक। तो इतना तो जानते हो आप। अब यदि दोनों के बीच कोण कितना है, थीटा है, अभी थोड़ी देर पहले देखें, तब कॉस थीटा इज इक्वल हम जानते हैं L one L two plus M one M two plus N one N two, तो इसका मतलब X upon R into L upon G, Y upon R into M upon G और Z upon R into N upon G. तो समझिए आपने यहां पर क्या पाया, समझो सीधा सीधा आपने पाया L X upon R G, या सबको जोड़ देते हैं L X M Y plus N Z upon कितना आर जी इज इक्वल कितना कॉस थीटा। ठीक है बच्चों, अब देखो यहां से आपको क्या मिल गया, ये समझिए ये cos theta L X plus M Y plus N Z upon R is equal कितना हो गया जी कॉस थीटा। और आपको पता है ना जी कॉस थीटा को हम कैसे प्रदर्शित करते हैं। अब चूंकि जी कॉस थीटा, चूंकि बल आर और जी कॉस थीटा एक ही अक्ष में क्रियाशील है, अर्थात आर और जी क्या होंगे, एक ही अक्ष में संपाती है, आर और जी क्या होंगे, अचर होंगे, निश्चर होंगे। तो बच्चों आर अचर है, ध्यान देना, आर हम लेंगे, आर निश्चर है, अचर है, तो इंप्लाइज हमको क्या मिलेगा इसके लिए, square root x square plus y square plus Z square क्या होगा, क्या होगा, निश्चर है, अचर है। ये कहां से आया भाई, समीकरण एक माने हैं वहां से। तो इसका मतलब x square plus y square plus Z square ये क्या है, अचर है, निश्चर है। वैसे ही हम किसके लिए देंगे, जी के लिए। ध्यान देना, जी के लिए, जी क्या है, निश्चर है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो जी के लिए क्या हो जाएगा, L square plus M square plus N square, यह हो जाएगा निश्चर, अचर, इनवेरिएंट। ये कहां से आया, समीकरण दो आपने जो लिया है वहां से आया। ठीक, और इस तरीके से यदि मैं स्क्वायर रूट हटा दूं तो L square plus M square plus N square यह क्या होगा, निश्चर होगा। तो बच्चों यही हमको निकालना था, निश्चर बताना था। यह क्यों हो रहा है अचर निश्चर क्यों हो रहा है, क्योंकि जो नया अक्ष बना है ओडेस एडेस आपने देखा है, उसमें जी कास थीटा और आर दोनों क्रियाशील है, एक ही, एक ही रेखा पर है। इसका मतलब दोनों समान है, दोनों समान है, इसका मतलब क्या हुआ, अचर हुआ, कांस्टेंट हुआ, परिवर्तन तो होना नहीं है। इसलिए कहा गया कि आर और जी दोनों निश्चर है, आर निश्चर है तो यह भी निश्चर होगा और जी निश्चर है तो यह भी निश्चर होगा। बच्चों इसी में एक नया फार्मूला बनने वाला है पिच का। आप जानते हो पिच क्या होता है, देखो याद रखिएगा, पिच मैंने बताया था आपको, के अपान आर क्या होता है, पिच होता है। ठीक है, ये क्या होता है, पिच के अपान आर। अब बच्चों अभी आपने इस थ्योरम में एक फार्मूला निकाला है, क्या फार्मूला निकाला देखो, ये देखिए के इज इक्वल कितना है, L X plus M Y plus N Z upon R है, बस इसी को रख देंगे, यहां पर लिख देता हूं, परंतु हमने फाइंड कर चुका है कि के इज इक्वल कितना, आ, L X plus M Y plus N Z upon कितना आर, के मतलब जी कास थीटा, तो इसका वैल्यू के के जगह रखिएगा तो क्या पाइएगा, L X plus M Y plus N Z upon कितना आर और डिवाइडेड बाई कितना आर। तो इस तरीके से L X plus M Y plus N Z upon कितना आर स्क्वायर, तो ये आपका आ गया पिच। बिल्कुल ध्यान दीजिए प्यारे बच्चों, बस इसी ढंग से करना है। तो बच्चों कैसे लगा, अच्छा लगा ना? ये पिच का भी हमने फार्मूला लेकर के आ गया।
तो याद रखिएगा, कोई भी दो रेखाओं के बीच यदि कोण थीटा है तो हमेशा cos theta is equal L one M one L one L two plus M one M two plus N one N two होता है। L one M one N one L two M two N two ये दिक कोज्या है। और दिक अनुपात जब होता है तो याद करो क्या लिखे थे, cos theta is equal A one A two plus B one B two plus C one C two upon square root A one square plus B one square plus C one square into square root A two square plus B two square plus C two square. लेकिन यहां पर कौन है, दिक्कोज्या, ठीक है। तो इस तरीके से यदि होगा तो हमें यह सब मिलने वाला है, ठीक। तो बच्चों बस आज का भी लेक्चर यहीं तक रहेगा। मुझे उम्मीद है ये भी समझ में आया होगा, नहीं समझ में आएगा तो एक बार, दो बार, तीन बार जरूर देखिएगा, हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा प्यारे बच्चों, ठीक। और इसमें हमको आपके जेब में दस नंबर डालना ही है, तो हमारे साथ साथ आपको भी मेहनत करना पड़ेगा। करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? बिल्कुल करना पड़ेगा प्यारे बच्चों, तभी तो दस नंबर आपके जेब में जाएगा, ठीक। तो चलिए आज का क्लास यहीं तक रखें। यदि अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद प्यारे बच्चों, नमस्कार।